कहानी की शुरुवात होती है दूसरे विश्वियुत के समय में जहां जंग के मैदान में चारों और तबाही मची हुई थी एक नाज़ी सिपाही अपने घोडे पर सबकी तलाशी लेने आया कि अचानक डॉन नाम के एक अमरी की सिपाही ने उस पर हमला करके उसे मा डाला फिर उसने घोडे को रिहा किया और अपने टैंक फ्यूरी के अंदर चला गया जहां उसकी टीम के बाकी सभी साथी मौजूद थे उनका एक साथी अभी अभी शहीद हो गया था जिस वज़े से वो सब बहुत दुखी थे अचानक बाहर फिर से हमले शुरू हो गए तो उन्होंने तुरंत अपने टैंक की मरमत की और अपने कैंप की और निकल पड़े कैंप पर उसने अपनी टीम को अपने साथी का गम भुला कर जंग पर ध्यान देने का हुकम दिया पर असल में वो भी अपने साथी की मौत से तूट चुका था खेर बाद में नॉर्मन नाम का एक नया सिपाही डॉन के पास आया उसने कहा कि उसे डॉन का नया असिस्टेंट बनाया गया है पर डॉन को उस पर यकीन नहीं हुआ क्योंकि नॉर्मन को फॉज में आये सिर्फ आठ हफते हुए थे खेर उसने नॉर्मन को टैंक अंदर से साफ करने का और दिया और चला गया नॉर्मन पहली बारे टैंक में गुस रहा था और जब वो खून साफ करने लगा तो अचानक उसे उल्टी आ गई तब डॉन ने आकर कहा कि यूँ कमजोर बन कर काम नहीं चलेगा उसे अपने देश के लिए हर एक नाजसी सिपाही की जान लेनी होगी नॉर्मन ने कहा कि उसने आज तक किसी को नहीं मारा तो डॉन ने उसे एक बंदूक पकड़ा कर गोली चलाने से खाई इसके बाद डॉन ने उसे अपनी टीम के अगले मिशन के बारे में बताया फिर वो सब टैंक में बैठ कर मिशन के लिए निकल पड़े रास्ते में कई नाजजी लोग अपने घर छोड़ कर सुरक्षित जगाहों पर जा रहे थे पर डॉन और उसके साथियों ने किसी को नुकसान नहीं पहुँचाया क्योंकि उनकी लड़ाई सिर्फ फौजीयों से थी अचानक नॉर्मन को पेडों में दुश्मन चिपे दिखाई दिये पर वो बंदूग चलाने से घबरा रहा था दुश्मनों ने मौका देखते ही उन पर हमला कर दिया और सामने वाले टैंक का एक सिपाही मारा गया अब डॉन सब को साथ लेकर मनजल की और बढ़ा और कुछ समय बाद वो वहाँ पहुँच भी गए एक सिपाही डॉन से मिला और उसे कैटन वैगनर के पास ले आया कैप्टन ने डॉन को मिशन समझाते हुए कहा कि उन्हें दुश्मन के इलाके में कैद अपने फौजीयों को रिहा करवाना है इसके बाद वो सब तयार होकर दुश्मन के इलाके की और रवाना हो गए जल्द ही उन्होंने अपने साथियों को रिहा करवाना शुरू कर दिया, बगर अचानक दुश्मनों ने उन पर हमला बूल दिया, दुश्मनों के पास मशीन गंस और काफी खतरनाक हतियार थे, वही नॉर्मन अब भी जंग से घबरा रहा था, जब दुश्मन ने उनके टैं नहीं जुटा पाया और रोने लगा, आखिरकार गोडो ने उसे शान्त करके समझाया कि भाई जंग ऐसे ही काम करती है, अगर तुने सामने वाले को नहीं मारा तो तुझे मार देंगे वो, कुछ समय बाद आखिरकार उन्होंने दुश्मन इलाके पर फते हासिल कर ली, बा उनके साथियों ने एक नादसी सिपाही को बकडा जो उनकी टीम में भेस बदल कर घुसाया था, अब डॉन ने नॉर्मन को इस फौजी को गोली मारने का हुकम दिया, जब नॉर्मन नहीं माना तो डॉन ने जबरदस्ती उसके हाथ में बंदूग थमा कर उससे गोली चलव आखरकार उस फौजी की मौत हो गई और नॉर्मन बुरी तरहां डर गया, इसके बाद वो सब आगे बढ़े तो रास्ते में उन्हें कई लाशें टंगी हुई दिखाई दी, असल में ये उन जर्मन लोगों की लाशें थी जिन्होंने जंग में हिस्सा लेने से इंकार कर द दिया था, खेर जल्द ही वो दूसरे शहर में पहुंचे और वहां छुपे जर्मन फौजीयों को ढूनने लगे, अचानक दुश्मनों ने उन्हें देख लिया और दोनों तरफ से धुआ थार गोली बारी शुरू हो गई, खेर आखर में जैसे दैसे डॉन और उसके साथ ह उसने अपना काम बखू भी किया था, तभी उसकी नजर सामने वाली खेटकी से जांकती हुई एक लड़की पर पड़ी, वो दोनों तुरंट उसके घर पहुँचे तो पता चला कि उसका नाम अमा था, और वो अपनी बहन एमा के साथ यहां चिपी हुई थी, डॉन ने उन दोनों को कमरे में बाते करने को कहा, तो एमा उसे अपने कमरे मिले गई, कमरे में एमा और नॉर्मन ने एक दूसरे को चूम लिया, क्योंकि वो एक दूसरे को पसंद करने लगे थे, खेर बाद में जब सब खाना खाने बैठे तो उनकी टीम के फौजी वहां आ गए, वो वो टैंक्स में बैठे तो अचानक शहर में जबरदस बॉम धमाका हो गया, अमा और एमा का घर वहीं मिट्टी में मिल गया, और नॉर्मन तुरंत उनकी और दोड़ा, पर अब बहुत देर हो चुकी थी, क्योंकि एमा मलबे में दब कर मर गई थी, नॉर्मन का दिल बूरी जंग की सचाई है, और वो इसे जितनी जल्दी कबूल कर ले उतना वहतर होगा, अब वो रास्ते में थे कि अचानक दुश्मनों ने उन पर हमला बोल दिया, नाजियों के टाइगर टैंक्स उन से कहीं जाधा ताकतवर थे, इसलिए उनका सामना करना डॉन की टीम के लिए बहुत मुश्किल हो रहा था, जल्द ही दुश्मनों ने अमरीकी फॉज के दो सार्जेंट्स को बड़ी बेरहमी से मार डाला, अब डॉन का टैंक फ्यूरी अकेला टाइगर टैंक का सामना कर रहा था, डॉन ने दिमाग लगा कर बड़ी सफाई से वार किये और आखिर कार टैंक को हरा कर दुश्मनों का खात्मा कर दिया, फिर डॉन ने अपने अफिसर्स को मौजूदा हालातों की खबर देनी चाही, लेकिन उनका रेडियो टूट चुका था, उनके साथ ही टैंक के सभी सिपाही मारे जा चुके थे, पर उन्होंने अपने दुख को हसकर टाल द और साथ ही एक दूसरे का होसला बढ़ाया, जल्द ही वो आगे बढ़े और अपनी मंजिल तक पहुँच गए, पर वहाँ पहुचते ही एक लैंड माइन फट गई और उनके टैंक के नीचे की जंजीरे तूट गई, इसे ठीक करने में उन्हें काफी वक्त लगेगा, इसलि नॉर्मन ने ऐसा ही किया, पर कुछी समय में उसे जर्मन सिपाहियों की एक बड़ी फौज उनकी ही तरफ आती हुई दिखाई दी, वो तुरंट दोर कर डॉन के पास गया और इसकी खबर दी, नॉर्मन ने बताया कि फौजी सेंकणों की तादाद में हैं, और उनकी टीम म खुद अकेला वहीं रुक गया, क्योंकि वो इस मिशन का लीडर था, और मुख चुपा कर भागना उसने सीखा ही नहीं था, तब नॉर्मन ने कहा कि सर मैं भी आपके साथ यहीं रुकूंगा, आखिरकार एक एक करके सबने वहीं रहकर अपना मिशन पूरा करने की ठान ली फिर उन्होंने डॉन से प्लैन के बारे में पूछा, तो डॉन ने उन्हें एक नाजजी जिपाही की लाश यहां लाकर उसे जलाने को कहा, फिर उन्होंने फ्यूरी टैंक के चारों और आग लगा दी और सब उसके अंदर चिप गए, ताकि नाजजीयों को लगे कि यह टै चलाना सीख गया था, कुछी पलों में नॉर्मन ने देखा कि दुश्मनों की फौज उनके टैंक की ओर बढ़ रही थी, उसने बाकी साथियों को साबधान किया और सब हमले के लिए तैयार हो गए, जल्द ही दुश्मनों ने उनके टैंक को घेर लिया, और जैसे ही एक पूरी फौज थी और एक तरफ सर्फ पांच सिपाही, पर फिर भी वो जीजान से लड़ते रहे, उन्होंने दुश्मनों पर बंबारी करके उनके कई ट्रक्स तभा कर दिये, फिर उन्होंने पास की बिल्डिंग पर भी जबर्दस धमाके कर दिये, जिसमें छिपे कई पूरी फौजी मारे गए, डॉन की सर्फ पांच लोगों की टीम एक साथ कई दुश्मनों का खात्मा कर रही थी, पर जल्द ही उनकी गोलियां खत्म होने लगी, अब डॉन ने खुद बाहर जाकर और हतियारों का इंतजाम करने का फैसला किया, पहले उन्होंने बाहर स्मो फौजी उनके टैंक पर जड़ गए, डॉन ने उनका सामना किया पर इसी चकर में उसे गोली लग गई, जैसे तैसे वो टैंक में गुशा और उसके साथियों ने उसके घाव पर पट्टी की, अब चारों और पूरी तरह शांती थी, नाजियों ने चारों और से चुप चा आगे बढ़कर टैंक पर कबजा करने का फैसला किया, महीं डॉन की टीम भी पूरी तरह चोकरनी थी, टैंक के पास माचते ही नाजियों ने जबर्दस धमाके से टैंक में छेद कर दिया, इसी धमाके में एक कून की मौत हो गई, उसके साथ ही दुख के मारे रोने लगे पर डॉन ने चला कर कहा कि हम अब भी जंग के मैदान में हैं और उन्हें अपनी आखरी सांस तक लड़ते रहना होगा, अब वो चारों फिर से दुश्मनों पर वार करने लगे पर दुश्मनों की तादाद बहुत जादा थी, पर फिर भी वो लगातार ग्रिनेड्स और गोलि अब टीम में सर्फ तीन सिपाही बचे थे, बाइबल और नॉर्मन टैंक के अंदर आ गए और डॉन मशीन गन से दुश्मनों का सफाया करने लगा, जैसे ही बाइबल बॉम फैकने के लिए बाहर निकला, तो दुश्मन ने उस पर वार करके उसे मार डाला, जल्द ही जल्द ही दुश्मनों ने आगे आकर टैंक में ग्रिनेट फैंक दिये, डॉन ने नॉर्मन को टैंक के निचले हिस्से से बाहर निकल जाने को कहा, आखिरकार डॉन को अलविदा कहकर नॉर्मन बाहर निकल गया, और टैंक में जबर्दस थमाका हो गया, बाद में एक नाज को नहीं बताया, अगली सुभार नॉर्मन की आँख खुली तो उसने टैंक में जाकर डॉन का रिवॉल्वर लेकर उसकी लाश रख दी, अजानक किसी ने टैंक का धकन खोला तो वो हमले के लिए तयार हो गया, मगर ये तो एक अमरीकी फौजी ही था, आखिरकार वो नॉर कर देना, चानल को सब्सक्राइब कर देना, मिलते हैं अगली वीडियो में